अब इसकी दो टाइफ्स हैं quadratic equation की number 1 is pure quadratic equation and number 2 is impure quadratic equation अगर किसी भी quadratic equation में आपको B की value zero लग रही हो जहींकि 82 यो ये वाला हिसा ही ना हो तो उसwhel को हम pure का नाम देंगे अगर ये हिसा भी आपको नजर आज रहा हो तो उस equation को हम impure खनाम दे देंगे अब इन equation को solve करने के तीन तरीके हैं और इन तीनों को हम one by one discuss करते हैं and number one is by completing scale number two is using quadratic formula and third one is by factorization तो पेपर में जो question settle होता है वो question के साथ लिखता है कि इस equation को quadratic formula से हल करें competing square से हल करें या factorization method से solve करें तो आपने जो question पोचा जाएगा उसी को follow करना है अगर वो just यह कहता है solve the quadratic equation तो तीनों तरीकों में से आप कोई एक तरीका apply कर सकते हैं इस case में आप bound नहीं हैं अगर तो वो special कहता है कि इसको इस तरीके से हल करें तो आपको उसी तरीके से हल करना पड़ेगा अगर आप ने उस तरीके को follow नहीं किया तो आपका question wrong consider होगा I hope that कि आप लोगों को lecture की समझे लग गी होगी अपना खयार रखेगा अल्लाहाफिस